हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। चलिए फ्रेंड्स, तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए एक नई रेसिपी की ओर चलते हैं। तो देखिए ये बॉयल किया हुआ हम कुछ corn ले लिए हैं। अब हम इसको ग्राइंडर करेंगे और बिल्कुल ही फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, कुछ दरदरा बनाना है। और यहाँ पर देखिए चार मीडियम साइज़ का हम बॉयल किया हुआ आलू ले लिए हैं। अब इसको हम मैश करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से हम इसको मैश करेंगे और बहुत ही अच्छा नया नाश्ता है, बनकर तैयार होता है। और आप अपने बच्चों को दीजिए, कोई गेस्ट मेहमान आ गए हैं उनको दीजिए, ब्रेकफास्ट में करिए या चाय के साथ शाम को थोड़ा स्नैक्स के रूप में लीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। अब देखिए हम जो ग्राइंडर किए थे corn, उसको हम इसको में ऐड करेंगे इसमें। तो देखिए कुछ दरदरा जैसा है, बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अब हम इसमें अच्छे तरीके से मैश करेंगे। देखिए एक मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ है, कुछ धनिया का पत्ता है, इसको में हम ऐड करते जाएंगे। अब हम यहाँ पे ले लिए थोड़ा सा हरी मिर्च है कटा हुआ, आप अनु, अपने अनुसार से लीजिए, कम या ज़्यादा। यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी और यहाँ पे थोड़ा सा गया है गरम मसाला, थोड़ा सा गया है काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे भुना हुआ जीरा और धनिया का पाउडर है। और इसमें थोड़ा सा अपने अनुसार से नमक कम या ज़्यादा आप ले लीजिए स्वाद के अनुसार। अब सारे को हम इस तरीके से कुछ इस तरीके से मैश करेंगे, मिला लेंगे एक दूसरे को, सब सारे ऐसे करके मिलाएंगे। और देखिए बहुत ही अच्छा और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होगा और आप अपने बच्चे को टिफ़िन में भी बनाकर दे सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है, कुछ इस तरह से इसका टेक्सचर है। देखिए अब बहुत ही अच्छे तरीके से ये सारा मिल गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको आप अपने अनुसार से शेप दे सकते हैं, गोल या फिर किसी भी तरह से। देखिए हम कटलेट जैसा थोड़ा सा बनाए हैं इसको, आप कटलेट खाना भी भूल जाएंगे, कटलेट से भी बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही अच्छा और हेल्दी है। देखिए कुछ इस तरीके से सारे को हम बना लेंगे। आप गोल गोल शेप में भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। और कुछ इस तरह से हाथ में अपना ऑयल लगाकर ही ऐसे करिएगा और बहुत ही अच्छा लगता है और टेस्टी बिल्कुल क्रंची बनता है। देखिए सारे को हमने इस तरह से तैयार किया है।
आप गोल शेप में ऐसे कर दीजिए तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। देखिए अब थोड़ा सा और बचा हुआ है, इसको भी हम गोल गोल शेप में कर लेते हैं। अब हम तलने के प्रोसेस में चलते हैं। अब ये हमारा बनकर अब तैयार हो गया है। देखिए कुछ इस तरीके से सारे को हमने इस तरीके से बना लिया। देखिए सारा बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम क्या किए हैं, इसमें चावल का घोल है और इसको हम पानी के द्वारा ऐसे थोड़ा सा घोल तैयार कर लिए हैं। अब इसमें आप थोड़ा सा corn का जो आता है ना वो पाउडर डाल दीजिए, नहीं है तो चलेगा, आपके पास है तो आप इसमें ऐड कर दीजिए। बहुत ही अच्छा इसका बाइंडिंग बनता है और बहुत ही अच्छा क्रंची लगता है। दोनों को मिक्स करके ऐसे घोल तैयार करेंगे तो, नहीं तो चावल से भी है तो चलेगा। अब हम इसमें देखिए कुछ इस तरीके से इसमें ऐसे करके और इसको तल लेंगे। इसमें डालते जाएंगे और इसको तेल में डाल के हम फिर निकालते जाएंगे। देखिए बहुत ही अच्छा और क्रंची बनता है, बिल्कुल क्रंची बनता है, कटलेट से भी अच्छा लगता है खाने में। देखिए कितना अच्छा से ये तल रहा है। देखिए कुछ इस तरीके से ऐसे तल जाएगा। देखिए अब दूसरा प्रोसेस भी हम बताते हैं कि अगर आपके पास बॉयल किया हुआ corn है तो कुछ इस तरह से आप इसमें लगा दीजिए, सेट कर दीजिए। आप ऐसे भी सादा भी आप इसको तल सकते हैं और नहीं तो कुछ corn है तो corn इसको में ऐड कर दीजिए और ऐड करने के बाद इसमें तल लीजिए। तो corn डाल के तलेंगे ना तो और क्रंची बनता है और बिल्कुल ही खाने में बिल्कुल अलग स्वाद लगता है। देखिए कुछ ही इस तरीके से तो हम दोनों प्रोसेस आपको बता दिए, आपको जैसे तलना है वैसे तलिए। आप सादा तलना चाहते हैं तो सादा तलिए, नहीं तो कुछ corn डाल के ऐसे करके और ऐसे तल लीजिए। देखिए सारा मेरा अब तल के हो गया है, बन गया है, तैयार है। कुछ इस तरह से अब हम इसको निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल सुनहरा ब्राउन हो गया है और एकदम से क्रंची बना है और बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। सारे को इस तरह से हम इसमें निकाल लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से मेरा बनकर नाश्ता तैयार हुआ है। देखिए बिल्कुल अलग और क्रंची एकदम से। corn इसमें डाला गया है तो और परफेक्ट तैयार हुआ है। आप ऐसे जैसे आपको मन है वैसे बनाइए। देखिए चलिए फ्रेंड्स, तो अगर मेरा वीडियो अच्छा वीडियो लगता है, हेल्पफुल लगता है तो please please like share and subscribe कर दीजिए। वीडियो को बहुत बहुत प्यार दीजिए और चटनी के साथ गर्मा गर्म आप खाइए और आनंद लीजिए। देखिए कितना अच्छा इसका बन के कलर बहुत अच्छा आया है फ्रेंड्स, और बिल्कुल ही नया और अलग नाश्ता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।
और वीडियो को बहुत बहुत प्यार दीजिए। Thank you, good day, bye bye, take care.